इंडिया गटबंधन पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से निशाना साधा कहा जातिवाद की राजनीती कर रहा है इंडिया गटबंधन भेदभाव फेला रहा है तोड़ने और बांटने वालों से बचना चाहिए बीजेपी सभी की पार्टी है सभी के साथ है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लगातार इंडिया गटबंधन पर जुबानी वार कर रहे हैं एक बार फिर से जातिवाद के नाम पर राजनीती करने का आरोप इंडिया गटबंधन पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ल को जाता पाथ के फेद में उल्जाते रहते हैं जातापाथ का यही जो मानवता का नुकसान करता है। यारी जात्रपात्र के नाम पर जब कोई किसी के साथ भिल्भाव करता है तो वो मानवता का नुक्सान करता है अगर कोई जात्रपात्र के नाम पर किसी को पढ़काता है तो वो भी मानवता का नुक्सान करता है इसलिए भाई और भेनों आज देश के हर दरीद को हर पीछरे को एक और बात ध्रान रखनी है हमारे देश में जाति के नाम पर उपसाने और उन्हें लराने में बरोसा रखने वाले अब खबर किसान आंदोलन से जुड़ी हुई शुपकर्ण का आज अंतिम संसकार नहीं होगा किसान नेताओं ने संसकार करने से इंकार कर दिया कहा कि जब तक केस दर्ज नहीं होगा संसकार भी नहीं करेंगे शुपकर्ण के दोशों के खिलाफ केस दर्ज करने की मांग एक बर फिर से किसान नेताओं की तरफ से उठाए गई कहा सरकार ने अब तक FIA दर्ज नहीं की परिवार ने कहा कि हमारे लिए पैसा बड़ी चीज नहीं है शुब का परिवार भी इंसाफ मांग रहा है शुबकर्ण के परिवार पर दबाव डाला जा रहा है ये भी आरोब किसान नेताओं की तरफ से लगाए गया दिले कूच को लेकर भी आज एहम बैठक होनी है उसमें आगे की रणनीती को लेकर फैसला किया जाएगा आज एक को गोली मारी है अगर इस पे को कारवई नहीं को किसी नौजवान को फिर गोली मारेंगे सवाल ये है तो आप पर्षा कीजिए फ़ियर कीजिए फिर ससकार होगा तो यही हमारी आज की थी और जो बाकी आपने कमिट्मेंट्स कीती हो पूरी करनी चाहिए तो पंजाब सरकार जितना जोर परिवार के रिष्तेदारों के उपर लगा रही है उतना जोर मांगों को जो हमारी मांगे थी उसको हल करने के उपर लगा देती तो शायद समस्या का और हम पूरी तरह कॉंस्टेश्ट कर रहे हैं अपने अंदोलन के उपर तो यह आज की वारता थी भी अभी यह अजी हो सकता सस्कार ना हो ना हो पाए तो जब तक यह केलियर नहीं होता आगे के तो